हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. इस वीडियो में मैं आपको जितने भी प्लांट के नाम बताऊंगा उन सभी प्लांट को आप पूरी गर्मियां कभी भी ग्रो कर सकते हैं। ये गर्मियों में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में पहला प्लांट है चंपा। चंपा को आप पूरी गर्मियां कभी भी ग्रो कर सकते हैं। इसे आप विंटर में भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन विंटर में रूट आने में काफ़ी टाइम लग जाता है। समर में ये बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इसकी आप जब भी कटिंग लें, इसे एक से दो दिन के लिए शेडी एरिया में ड्राई होने के लिए रखते हैं। ऐसा करने से आपकी कटिंग गलती नहीं है और बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। ड्राई होने के बाद आप इसकी कटिंग को किसी भी कंटेनर में इस तरह से दबा दीजिए और कुछ वाटरिंग करिए। वाटरिंग इतना करिए कि इसकी कटिंग गले नहीं। जब इसमें नई ग्रोथ आएगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है पेंसिल कैक्टस। ये गार्डन में एक अलग ही खूबसूरती ऐड करता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इस प्लांट को आप किसी भी सीज़न में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन ये समर में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इसे आप पूरे समर कभी भी ग्रो कर सकते हैं। इसकी आप छोटी से छोटी कटिंग ग्रो कर सकते हैं और बड़ी से बड़ी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। इस तरह से आप इसकी कटिंग ले सकते हैं। इसकी कटिंग को मैं दूसरे प्लांट के साथ ग्रो कर रहा हूँ। जब ये अच्छे से ग्रो कर जाएगा तब मैं इसे बड़े प्लांटर में शिफ्ट कर दूँगा। इस लिस्ट में अगला प्लांट है डेविस बैकबोन। ये भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इसे भी आप पूरे समर कभी भी ग्रो कर सकते हैं। इसकी आप छोटी सी छोटी कटिंग ग्रो कर सकते हैं और बड़ी से बड़ी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। इसे आप जितना कट करते हैं आपका प्लांट उतना ही बुशी होता है, इसलिए टाइम टाइम पर इसकी प्रूनिंग करते रहते हैं तो आपका प्लांट देखने में और भी सुंदर लगता है। इस तरह से आप इसकी कटिंग ले सकते हैं और नीचे की पत्तियों को हटा सकते हैं। इसकी भी कटिंग को मैं दूसरे प्लांट के साथ ही ग्रो कर रहा हूँ। और पानी देख सकते हैं मैं हाथ से डाल रहा हूँ ताकि ओवर वाटरिंग से ये गले ना। अगर आपसे भी कटिंग गल जाती है ओवर वाटरिंग की वजह से तो आप भी मेरी तरह हाथ से ही पानी डालें, कम पानी डालें। इस लिस्ट में अगला प्लांट है रियो। देख सकते हैं ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और जहाँ से आप कटिंग करते हैं वहाँ से इसके नए नए सूट निकलते हैं और आपका प्लांट और भी बुशी हो जाता है। इस प्लांट से मैंने काफ़ी सारी कटिंग लिया था और आपके साथ वीडियो भी शेयर किया था। देख सकते हैं कुछ ही समय में ये प्लांट अच्छी ग्रोथ ले चुका है। ये प्लांट भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। इसे भी आप पूरी गर्मियाँ कभी भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इस तरह की छोटी छोटी कटिंग लेकर अगर आप किसी भी कंटेनर में इस तरह से दबा देते हैं तो ये प्लांट ग्रो हो जाता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है थूहर। ये भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। गार्डन में ग्रीनरी ऐड करने के लिए बढ़िया प्लांट होता है। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। और तो और इसे आप छोटे से प्लांटर में भी ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने इसे पेंट के डिब्बे में ग्रो किया है और जब मैंने इसे कटिंग से ग्रो किया था तो वीडियो भी आपके साथ शेयर किया था। इसकी मेरे पास वेरीगेटेड वेराइटी भी है, उसे भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था। तो चलिए देखते हैं इस प्लांट को कटिंग से कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो इस तरह की छोटी छोटी कटिंग लेकर अगर आप किसी भी कंटेनर में दबा देते हैं तो ये ग्रो हो जाता है। अच्छे रिज़ल्ट के लिए इसकी कटिंग को भी एक से दो दिन के लिए शेडी एरिया में ड्राई होने के लिए रख देना चाहिए। ऐसा करने से इसकी भी कटिंग गलती नहीं है और बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो इसे मैंने दो दिन के लिए ड्राई होने के लिए रख दिया था और आज मैं इसे ग्रो करने वाला हूँ। इस तरह से आप किसी भी कंटेनर में दबा दीजिए, अच्छे से दबाइए और उसके बाद वाटरिंग कर दीजिए। देख सकते हैं मैं सभी कटिंग पर पानी हाथ से ही दे रहा हूँ। ऐसा करने से कटिंग गलती नहीं है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है पर्पल हार्ट। ये भी बहुत ही हार्डी होता है, पूरी गर्मियाँ आसानी से ग्रो हो जाता है। इसमें पर्पल कलर के छोटे छोटे फ्लावर आते हैं जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। इसे आप छोटे छोटे प्लांटर में बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मेरी तरह आप भी इनकी कटिंग को छोटी छोटी बोतलों में ग्रो करके हैंग कर सकते हैं। हैंग करने पर ये बहुत ही सुंदर लगता है। इसे भी मैं दूसरे प्लांट के साथ ही ग्रो कर रहा हूँ। जब ये अच्छे से ग्रो कर जाएगा तब मैं इसे बड़े प्लांटर में शिफ्ट कर दूँगा। इस लिस्ट में अगला प्लांट है लालसा। इसे लोरोपेटलम भी कहते हैं। इसे आप हैंग भी कर सकते हैं। वैसे तो ये एक हेज प्लांट होता है, लेकिन जब आप इसे हैंग करते हैं और इस तरह से इस तरह से ये प्लांट नीचे की ओर लटकता है तो बहुत ही सुंदर लगता है। देख सकते हैं इसे मैंने वेस्ट कंटेनर में ही ग्रो किया है। बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। लगभग दो साल से ये ये इसी कंटेनर में है और बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। इसी प्लांट से कटिंग लेकर मैंने काफ़ी सारे प्लांट बनाए हैं। इनकी छोटी छोटी कटिंग लेकर अगर आप किसी कंटेनर में दबा देते हैं तो ये बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाता है। इसे भी आप पूरी गर्मियाँ कभी भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इस तरह से आप इनकी छोटी छोटी कटिंग ले लीजिए, नीचे की पत्तियों को हटा दीजिए और किसी भी कंटेनर में दबा दीजिए। इसे भी मैं दूसरे प्लांट के साथ ही ग्रो कर रहा हूँ। देख सकते हैं, इस तरह से अच्छे से दबा दीजिए।
उसके बाद वाटरिंग कर दीजिए। इस लिस्ट में अगला प्लांट है सिंगोनियम। ये भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। ये एक indoor shade loving air purifying plant होता है। इसे भी आप छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं। मैंने इसे सिक्स इंच पॉट में ग्रो किया है और हैंग किया है। हैंगिंग बास्केट में भी ये बहुत ही सुंदर लगता है। देख सकते हैं प्लांट बहुत ही ज़्यादा लैगी हो चुका है और इसी प्लांट से मैंने काफ़ी सारी कटिंग लेकर काफ़ी सारे प्लांट बनाए हैं। देख सकते हैं काफ़ी लैगी था। कटिंग आप जब भी लें, इस बात का ध्यान रखें कि लीफ नोड के नीचे से कट करें। जहाँ से पत्तियाँ आती हैं उसके नीचे से कट करें, इस तरह से कट करें, नीचे की पत्तियों को हटा दें और जब आप इसे कंटेनर में ग्रो करें तो एक लीफ नोड कंटेनर के नीचे मिट्टी में अच्छी तरह से दबा होना चाहिए, क्योंकि जो रूट आते हैं वो लीफ नोड से ही आते हैं। इस तरह से एक लीफ नोड को कंटेनर में अच्छी तरह से दबा दें। कोई भी कटिंग हो, जब आप लीफ नोड को मिट्टी के नीचे दबाते हैं तभी वो ग्रो होता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है सेंसेवेरिया, जिसे स्नेक प्लांट कहते हैं। ये बहुत ही हार्डी होता है, indoor shade loving air purifying होता है। ये लंबे समय तक इंडोर रहने वाला प्लांट होता है। इसे भी आप कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। यह है सेंसेवेरिया सिलेंड्रिका। इस तरह से आप इनकी कटिंग ले लीजिए। इसमें कोई लीफ नोड नहीं होता है। इसे आप केवल कट कीजिए और मिट्टी में दबा दीजिए। ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और एक कटिंग से तीन से चार प्लांट बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है स्पाइडर। ये best permanent hanging basket plant होता है। ये प्लांट हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है। इसमें इस तरह से रनर आते हैं जिससे आप प्लांट को बहुत ही आसानी से डिवाइड कर सकते हैं। जब इन रनर में अच्छे से रूट आ जाते हैं तब आप उसे अगर मिट्टी में दबा देते हैं तो ये बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाता है। इसके अलावा आप इसे वाटर में भी ग्रो कर सकते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है टर्टल वाइन। ये भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। अगला प्लांट है टेंगल हार्ट। ये भी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। टर्टल वाइन को या फिर टेंगल हार्ट को आप इस तरह से बोतलों में भी ग्रो कर सकते हैं। अगला प्लांट है वंडरिंग ज्यू। ये तीनों प्लांट कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। इन सभी प्लांट को मैं इन कंटेनर में ग्रो करने वाला हूँ।
यह वॉन्डरिंग ज्यू, इनकी कटिंग आप लीजिए और इस तरह से मिट्टी में दबा दीजिए। टर्टल वाइन, इन्हें भी आप मिट्टी में दबा दीजिए। टैंगल हार्ट, इन्हें भी आप किसी भी कंटेनर में इस तरह से दबा देते हैं तो ये प्लांट ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है अजवाइन। ये भी हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है। इसमें अजवाइन जैसी खुशबू आती है, इसीलिए इसे अजवाइन प्लांट कहते हैं। इसे आप सीड से ग्रो नहीं कर सकते हैं। जो हमारे किचन में अजवाइन होता है उससे ये प्लांट ग्रो नहीं होता है। एक ऑर्नामेंटल प्लांट होता है। ये प्लांट मेरा ख़राब हो चुका है। अजवाइन प्लांट को आपको टाइम टाइम पर कटिंग से ग्रो करते रहना चाहिए। अगर आप ऐसा करते रहते हैं तो ये प्लांट हमेशा आपके गार्डन में बना रहता है, क्योंकि ये प्लांट कब ख़राब हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। इसलिए ऐसे प्लांट को आपको हमेशा कटिंग से ग्रो करते रहना चाहिए। इस लिस्ट में अगला प्लांट है पर्सलिन एंड पोर्चुलाका। ये समर का बेस्ट हैंगिंग बास्केट प्लांट होता है। काफ़ी सारे कलर में इनके फ्लावर खिलते हैं। ये प्लांट 10 से 20 रुपए में इजीली मिल जाता है। इसकी आप छोटी से छोटी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है, बहुत ही तेज़ी से पूरे पॉट को कवर करने वाला प्लांट होता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है patharchatta. इसको भी आप पूरी गर्मियाँ कभी भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इसमें विंटर में फ्लावर आते हैं जो कि दिखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। इसकी आप कटिंग लेकर इस तरह से कंटेनर में दबा दीजिए। इसके अलावा इनकी पत्तियों को अगर आप इस तरह से कंटेनर में रख देते हैं तो भी काफ़ी सारे प्लांट बन जाते हैं। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।